जारखन मुक्ति मोर्चा के कारेकारी अध्यक्ष हेमन सोरेन ने राची में जे एम एम कारेकरता को सम्भोजित किया और कहा कि हम उन लोगों को मुँ तोड जवाब देंगे जिन्होंने हमारे खलाफ साजिश राची कारेकरताओं को सम्भोजित करते हुए राजी के पूर मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने कहा कि बीजेपी के ताबूत में आखरी कील ठोकने का समय आ गया है राची में पार्टी कारेकरताओं को सम्भोजित करते हुए हेमन सोरेन ने आगे कहा कि भाजपा को भारत के समाजिक तानेबाने को नश्ट करने में महारत हासिल है देश के जनता ने भाजपा को 2024 के लोगसभचुनावों में सबक सिखाया है भाजपा जारखंड में विधान सबचुनाव जीतने का सपना देख रही है लेकिन आगामी विधान सबचुनाव में जारखंड से भगवा पार्टी खत्म हो जाएगी वहीं इस बैठक के बाग पूर मुख्य मंतरी हेमन सोरेन ने अपने आवास के बाहर पार्टी कारिकरताओं को संबोधित करते होए कहा कि भाजपा वाले हमें गुम्रह करने और हर संभव तरीके से हमें हमारे रास्ते से भटकाने की कोशिश करेंगे विधान सबब चुनावों में हमने उन्हें दिखा दिया है कि हम क्या करने में सक्षम हैं अगले विधान सबब चुनावों के लिए उनका सपना कुछ और नहीं बलके सिर्फ मुंगेली लाल के हसीन सपना है हेमन सोरेन ने आगे कहा कि मेरी जानकारी में आया है कि भाजपावाले विधान सभचुनाव समय से पहले कराने की योजना बना रहे हैं मैं उन्हें चुनाती देता हूँ कि वो ज़स दिन चाहें चुनाव कराएं भाजपा कई राजियों में आदिवासियों को सीएम बना रही है लेकिन वो सिर्फ रबर स्टांप है जरकन के पूर्मुख्यमंत्री हेमन सोरेन विर्सा मुंडा कारगार से रिहा हुए हैं बता दे की धन्शोधन मामले में राज़ी की हाई कोट ने उन्हें जमानत दे थी वहीं इस दोरान हाई कोट ने कहा था कि प्रतम द्रश्ट्यांत वो दोशी नहीं है और जमानत पर रहे कर याज़ुका करता की तरफ से कोई अपराध करने की कोई संभावन नहीं है हेमन सोरेन को एडी ने 31 जनवरी को आठ एकड के जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में जाच के दोरान गिरफतार किया था